हलो और वेलकम दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर मैं हूँ निदा और आज हम बात करने वाले हैं पीरियड्स मिस होने के क्या क्या कारण हो सकते हैं फ्रेंड्स बेरे पास काफी quarries आती है काफी मुझसे यही पूछते हैं कि हमारे हमने मतलब पिरियड्स हो गए हैं आज एक हफता हो गए है या दो हफते हो गए हैं और प्रेगनेंसी टेस्ट भी नेगेटिव आ रहा है तो फ्रेंड्स देखिये प्रेगनेंसी सिर्फ पिरिय होओ ऐसे पिरियोट मिस हो जाने का मतलब कई प्रेगनशीं नहीं होता है क्योंब प्रेगनेंसी नहीं होता है करन करन पीड हो जाते हैं और आपकीनेंसी टेस्ट भी नेगेट्व तो इसके बारे मैं आपको बताऊंगी और सबसे पहले तो यह है कि हर लेडिस को यह जाना बहुत ज्यादा जरूरी है कि पीरियड मिस होने के कारण क्या-क्या हो सकते हैं बनलब सिर्फ प्रेगनेंसी ही नहीं है जिसके वजह से पेरियड मिस होते हैं इसके और भी कारण होते जैसे कि no.1, stress ज्यादा लेने की वजह से भी period निया सुआ है हार्मों इस लिए वजह से पीरियद दने आते हैं suficiente हैं या फिर लेट हो जाते हैं इसके आलावा 3 आपका मोटार्पा वेड ज्यादा बढ़ना या फिर आपका वेड कम हो जाने की वजह से भी आपके periods मिस हो जाते हैं या फिर आपका pregnancy test भी नेगेटिव आएगा इसके आलावा नमबर 6 PCOS यानि के polycystic ovary syndrome इसकी वजह से आपको period late होते हैं या फिर आपके period miss हो सकते हैं इसके अलवा नमबर 7 ज्यादा exercise करने के कारण भी आपके period miss हो सकते हैं तो friends आपको यह ध्यान ध्यान रखना है कि सिर्फ pregnancy ही ऐसा नहीं है जिसकी वज़से period miss होते हैं pregnancy के अलावा और भी कारण होते हैं जिसकी वज़ा से period miss हो जाते हैं तो friends उमीर करती हूँ आप सभी को मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी पसंद आई है तो like कीची और हमारी सी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीची निदा हैल्ट केर झाले हैं जिसुमाची